Hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो पुरानी झाड़ू को हम पानी में भी एक बार बाल्टी में भिगो करके देखें, कमाल ही हो जाएगा। तो चलिए आज हम आप लोगों के साथ में बहुत ही यूजफुल tips लेकर के हाजिर हूँ। तो आप लोग ज़रूर वीडियो के एंड तक बने रहना। जो लोग पहली बार आए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपनों के साथ शेयर भी कर देना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आपके लिए हम पहली tips. पहली tips हमारी क्या है, कभी कभी क्या होता है हमारा कुकर जल जाता है, कुकर हो या कढ़ाई हो, तो उसको धुलने में बहुत ही समस्या आने लगती है। तो उसके लिए हम बहुत ही यूजफुल tips लेकर के आए हैं। तो विनेगर सभी के घर में रखा रहता है, आप इस तरह से डाल करके और दो मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए और फिर ये अपने आप ही तुरंत छूट जाएगा, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और बिल्कुल क्लियर हमारा कुकर एकदम साफ़ हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोहे का जूना ले लेंगे और इसको हम हल्के हाथों से रफ कर देंगे और लोहे का हो या एक मोजा ले लें, उससे भी आप बिल्कुल क्लियर साफ़ हो जाएगा। एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये चारों तरफ से मैंने रगड़ दिया है, ये सब साफ़ हो गया। उसके बाद थोड़ी सी साबुन लगा करके पहले हम इसको ऐसे ही धुल लेते हैं, उसके बाद में हम इसमें थोड़ी सी साबुन लगा करके धुल देंगे तो जितना बचा हुआ है वो हमारा वो भी साफ़ हो जाएगा। तो अगर tips अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है, हम आगे आप लोगों के साथ में शेयर करते रहेंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं एकदम क्लियर साफ़ हो गया है और ये जो ब्लैक है नहीं अंदर में, ये हमारे कुकर का कलर था, इसीलिए ये बीच में बच गया। बाकी हम इसको साफ़ कर दिए हैं धीरे धीरे। वो जैसे बाहर है उसी तरह का अंदर भी था, लेकिन ये धुलते धुलते ऐसा हो गया है। तो इस तरह से थोड़ी सी साबुन लगा करके इसको हम रब कर देंगे तो हमारा ये कुकर जो हमारा साफ़ हो जाएगा अच्छे से। तो ये आप देख सकते हैं दो मिनट भी नहीं लगता है और हमारा कुकर साफ़ हो जाता है। नहीं तो जब जल जाता है तो यही होता है, कैसे साफ़ होगा, कैसे साफ़ होगा। तो इस तरह से आप इसको धुल करके और फिर देखिए खुद ही देख सकते हैं कितना अच्छा साफ़ हो गया है। आप भी इसको ट्राई कर ज़रूर करना एक बार। तो इस तरह से आप धुल सकते हैं। तो ये देखिए सारा साफ़ हो गया है। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है, हमारा ये साड़ी का ब्लाउज था, ये हमारा लॉन्ग आस्तीन का था, तो इसको जो है प्रेस करते वक्त हमारा जल गया था। तो उसको हम इस तरह से आप देख सकते हैं, मतलब उसको मैं किस तरह से बना ली हूँ और उसका जो है हम आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर पाए हैं। इस तरह से हम आस्तीन को छोटी करके और बाजू को छोटा करके इसमें लगा दिए हैं। अभी आपको दिखाते हैं कितने लंबी आस्तीन थी और वो जल गई, इसकी वजह से मुझे ये छोटा करना पड़ा। तो आप भी इस तरह से अगर कहीं धोखा हो जाए तो इस तरह से आप बाजू को छोटा करके ब्लाउज ना ख़राब करके, साड़ी हमारी ख़राब हो जाती है, इसलिए इसको छोटा करके आप पहन सकते हैं। तो अगली tips हमारी क्या है, जैसे प्याज और लहसुन के छिलके तो रोज़ हर घर में से निकलते रहते हैं, तो इसको हम फेंकने के बजाय हम क्या करने वाले हैं, इसका यूज करने वाले हैं। बहुत ही अच्छा, चाहे तो इनको पेड़ों में इसको भिगो दें और गुड़हल के पेड़ में पानी दो तीन दिन भीगने के बाद इसका पानी गुड़हल के पेड़ में डाल सकते हैं, नहीं तो इस तरह से सूती कॉटन का कपड़ा ले लें कॉटन का कपड़ा लेने के बाद में इसमें हम क्या करने वाले हैं, आप लोग सोच रहे होंगे कि इसका क्या होने वाला है। तो इसमें हम आधा चम्मच के करीब नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद में इसको हम प्याज के छिलके और लहसुन के छिलके सब इसी के ऊपर रख करके एक छोटी सी पोटली बना लेते हैं। पोटली से बनाने के बाद में हम इसको अच्छे से हम कवर करके और किसी चीज़ से बांध देते हैं। बांधने से इसकी जो है स्मेल से हमारे घर में जो है मच्छर और छिपकलियाँ नहीं आती हैं। तो इसको हम किसी भी विंडो में बांध सकते हैं, चाहे कमरे की हो या kitchen की हो, कहीं भी हो। तो इस तरह से इसको हम बांध देंगे। बांधने के बाद में अभी आपको हम दिखाते हैं कि किस तरह से हम इसको बांधेंगे। और छोटी छोटी tips जो होती हैं वो हमारे काम को आसान कर देती हैं और डेली का काम होता है तो इसमें जो है थोड़ा सा टाइम निकाल करके अगर हम लोग इस तरह से काम करेंगे तो हमारा समय भी और पैसा दोनों की बचत होने लगती है और हमारा घर भी सही स्वरूप। तो इस तरह से हम इसको बाँध करके पोटली और पोटली बाँध करके आप देख सकते हैं इसी तरह जिस तरह से हमने बांधी है इसी तरह आप भी बाँध करके और कहीं भी इसको किसी कील में लटका दें, विंडो के पास लटकाएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। इसको जो ये लटक रहा है इसको इसके अंदर कर देंगे। और आप लोगों को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। मैं इसी तरह आप लोगों के साथ में छोटी छोटी tips हाजिर करती रहूँगी। और आगे देखिए हम क्या करने वाले हैं, आप लोग देखते रहिए। तो इस तरह से देखिए हम पोटली बना के तैयार कर लिए हैं। अब ये जो है कमरे की विंडो है उसी में हम इस तरह से टांग देंगे, चाहे कील में टांगे और चाहे तो इस तरह से आप टांग सकते हैं। टांगने से क्या होता है, इसकी स्मेल इतनी स्ट्रांग होती है कि छिपकलियाँ तो बिल्कुल भी नहीं आएंगी आपके घर के अंदर, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे होते हैं और छिपकली अगर कहीं आ जाते तो बच्चे बहुत डर जाते हैं। इसलिए इस तरह से इसको टांग देंगे तो मच्छर और छिपकली नहीं आएगी। तो अगली tips हमारी क्या है, जैसे हम साड़ियाँ खरीदते हैं, साड़ी में फॉर्म निकलती है। फॉर्म हम क्या करते हैं, या तो हम फेंक देते हैं या तो ऐसे बच्चे खेल के फेंक देते हैं। तो इससे हमने ये बची हुई ज़्यादा फार्म थी तो उससे हमने बहुत ही सुंदर एक हैंड बैग बना के तैयार किया है। आप लोगों देखिए, मैं वही सोची कि चलो आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो इस तरह से देखिए कितनी सुंदर बैग हमने बना के तैयार किया है। ये कपड़ा भी हमारे पास रखा हुआ था। तो आप भी इस तरह से जो बची हुई साड़ियों से हमारी फॉर्म है उसको फेंकने के बजाय आप इस तरह से यूज़ करेंगे तो ये बहुत ही मार्केट से भी अच्छी सुंदर बैग बनके तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं इसके अंदर भी हमने एक चैन लगा दी है, जेब लगाई है बड़ी सी और एक बाहर से लगाई है और इसमें डोरियाँ हम उसी कपड़े की ही लगा दिए हैं। मैं इसका वीडियो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। इसकी कई प्रकार की डिज़ाइनें हैं, उनकी हम डिज़ाइन आप लोगों को ज़रूर बताएंगे अगर आप लोगों को पसंद आई तो।
तो इस तरह से देखिए ये हम हाथ से बना के तैयार किए हैं, लेकिन कोई नहीं बता सकता है कि इसको मैंने हाथ से बनाया है, क्योंकि इस तरह से हम बनाए हैं कि ये लगता ही नहीं कि हम ये हाथ से बनाए हैं। लगता है कि मार्केट से ख़रीद के लेके आए हैं, आप देख सकते हैं। तो इस तरह आप साड़ी की जो फॉर्म निकलती है उसको कभी भी ना फेंकें और इस तरह से आप नाप ले लीजिए कितनी भी जड़ी, जितनी बड़ी बनानी है या छोटी बनानी है, बस उसको एक अस्तर का कपड़ा ले लीजिए, उसी में लगा करके और चेक डाल के और इसको हम साइड में सिल देते हैं और हमारी सुंदर सी बैग बनके तैयार हो जाती है। तो आप साड़ी की फा वो जो होती है फॉर्म कभी भी फेंके ना, उसको इकट्ठा करके रखें। अगर आप लोगों को इस बैग की वीडियो चाहिए तो हमको कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इस तरह से क्या होता है, जैसे झाड़ू को हम कहते हैं पुरानी झाड़ू हम बाल्टी में क्यों डालते हैं, तो आप लोग सोच रहे होंगे पुरानी झाड़ू अगर हम भिगो देंगे तो वो ख़राब हो जाएगी। तो जी भाई ये बिल्कुल नहीं हो सकता, ख़राब नहीं होगी, आप खुद ही देखेंगे। इसको हम पाँच मिनट के लिए इसी पानी में इस तरह से ही डुबा देंगे और डुबाने के बाद इसको हम कड़ी धूप में सुखा देंगे। तो इससे क्या होता है, हमारी जो झाड़ू होती है वो एकदम नए की तरह इसके जितने भी फूल होते हैं वो खिल मतलब सूखने के बाद में ये बिल्कुल नई जैसी झाड़ू हो जाती है। तो चलिए आप लोगों को मैं दिखाती हूँ कि किस तरह से ये नई जैसी हो जाएगी। तो इसको हम अब निकाल के इसका पानी थोड़ा झटक देंगे जाके, ताकि ये पानी निकल जाए। उसके बाद में हम इसको धूप में रख देंगे और फिर आपको दिखाते हैं धूप में रखने के बाद में ये झाड़ू हमारी बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी। तो आप लोग भी यूज सभी लोग यूज कर रहे हैं, क्योंकि पुरानी झाड़ू हो जाती है, मिट्टी उट्टी लग जाती है तो उसको थोड़ा सा धुल देते हैं तो हमारी झाड़ू जो है, अब आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सूख करके बिल्कुल नई जैसी झाड़ू हमारी तैयार हो गई है। ये एकदम सूख गई है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमारी ये छोटी छोटी tips आप लोगों को कैसी लगती हैं। अगर अच्छी लगी हो ये tips तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इस तरह से हम इस झाड़ू को, पुरानी झाड़ू को नई झाड़ू कैसे कर सकते हैं, इस तरह से बाल्टी में डुबा करके। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है, दही को लेकर के। दही को जमाने के लिए क्या होता है, डेयरी पे जो दही मिलता है वो बहुत ही गाढ़ा और बढ़िया होता है और घर पे जमाते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत जैसे लगता है कि पानी बच गया है, पानी ऊपर तैर जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप इस तरह से दही जमाएंगे, एक साइड ना डाल करके चारों साइड में थोड़ा थोड़ा जामन के लिए दही डाल दीजिए आधा चम्मच। और उसके बाद में इसको हम फटाफट जमाने के लिए क्या करेंगे, आटे में, आटे के डब्बे में इसको हम इस तरह से फैला के आटा और इसी में हम रख देंगे और ये बस एक घंटा भी नहीं लगेगा और हमारा दही एकदम जैसे डेयरी वाला होता है उस तरह से जम के तैयार हो जाएगा। तो अभी आप लोगों को दिखाते हैं एक घंटे के बाद, एक घंटे के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दही जम के तैयार हो गया है। तो आप लोग भी इस तरह से अपने घर पे जमा सकते हैं। अगर अच्छी लगी हो tips तो लाइक ज़रूर करना और आप लोग भी जमाते होंगे। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है, छोटी सी tips है, जैसे हम दूध लाते हैं, गरम करते हैं तो क्या करते हैं, ढक्कन खुला छोड़ दे, खुला करके जब जब गरम करते हैं तो उसमें हमारी गैस बहुत लगती है तो इस तरह से हम ढक्कन लगा के गरम करें। और गम, इस तरह गरम करने से दूध हमारा बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और उसको खोल के चेक कर लें ताकि उबले ना। और अगर चेक करते रहेंगे तो इस तरह से देखिए उबाल आने लगी है। अब हम ढक्कन हटा देंगे। इसके बाद में हम गैस को लो फ्लेम पे करके और इस पर छन्नी लगा देंगे। इससे हमारी क्या होती है, मलाई बहुत मोटी होती है। अगर हम ये बहुत ज़्यादा पका देते हैं मतलब ऊपर से उबाल निकल जाती है तो मलाई हमारी मोटी नहीं होती। अब इस तरह से हम क्या करेंगे, ये छन्नी होती है, इसको ढक देंगे और इसको ठंडा करके हम फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद में हम आपको दिखाते हैं कितनी मोटी मलाई बन के तैयार होती है और अच्छे से दूध पकाने के बाद में तो ये हमने रख दिया था इसको ठंडा करने के, ठंडा करके फ्रिज में रख दिया था। तो आप देख सकते हैं कितनी मोटी मलाई बन के तैयार हुई है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।